Hi guys, welcome back to the channel. So आज हम रिव्यू करने वाले हैं New Maruti Dzire का सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट। अब ये कौन सा वेरिएंट है और यहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं, आज अपन इसके बारे में बात करेंगे। So before we start, special thanks to Shubh Arena for helping me out. अगर आपको मारुति का कोई भी प्रोडक्ट देखना है, शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, you can contact them. Let's start with the video. Start करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये कौन सा वेरिएंट है New Dzire का। सो ये है VXI variant, ये सेकंड बेस वेरिएंट है। कंपेयर टू बेस वेरिएंट यहाँ पे आपको एक लाख रुपए ज़्यादा देना पड़ेगा। और अगर आपको ऑटोमेटिक चाहिए तो ऑटोमेटिक आपका यहाँ से ही स्टार्ट होता है। सो ये ऑटोमेटिक का बेस वेरिएंट है। प्राइस के बारे में बात की जाए, so for manual you will have to give 7.79 lakh ex showroom, और अगर आपको यहाँ पे AMT चाहिए तो उसके लिए आपको 8.24 लाख एक्स शोरूम देना पड़ेगा। सो ये इसके प्राइसेस हैं। अब मेरे हिसाब से ये सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, because यहाँ पे आपको लगभग सब कुछ मिलने वाला है। जितनी भी ज़रूरत की चीज़ें होती है ना, वो सब आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं। सो क्या क्या है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले फ्रंट तो यार एकदम Audi A4 जैसा दिखता है। <laughs> सो दैट्स अ सिमिलैरिटी। बाकी फ्रंट में आपको यहाँ पे सुजुकी का एम्बलम मिलेगा, उसके बाद ये आपको ग्लॉस ब्लैक में मिलेगा। Then we have this chrome line, same like top model. अब लाइट आपको यहाँ पे डिफरेंट मिलेगी। We have projector with halogen light, तो यहाँ पे आपको फुल एलईडी नहीं मिलेगी, उसके लिए आपको ऊपर वाले वेरिएंट के साथ जाना पड़ेगा। यहाँ पे प्रोजेक्टर विथ हैलोजन है, उसके बाद हैलोजन टर्न सिग्नल है, फॉग लैंप नहीं है बट वो आप बाद में लगवा सकते हो। और ये सब यार डिज़ाइन वगैरह काफ़ी बढ़िया लग रहा है। सो ये है इस गाड़ी का फ्रंट, आपको कैसा लग रहा है do tell me in the comments. है ना, अपन चलते हैं इस गाड़ी के इंजन की तरफ। अब इंजन के बारे में बात करने से पहले इतनी अच्छी कार में आपको एक अच्छी फ्रेग्रेंस भी तो चाहिए ना। So today we have Involve rain forest का सैंडलवुड, जैसा इसका नाम है वैसी आपको यहाँ पे फ्रेग्रेंस मिलने वाली है। सो यहाँ पे आपको सैंडलवुड की एकदम रिफ्रेशिंग फ्रेग्रेंस मिलेगी। It comes in this concentrated bottle, जो कि आपको आराम से 3 से 4 महीने लास्ट करेगा। और इसके साथ आपको एक टैब मिलेगा। इस टैब में आपको ऐसे करके स्प्रे करना है, एंड वंस you spray वहाँ से बढ़िया डिफ्यूजन होता रहेगा। So it's a very refreshing fragrance. इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। Also there is a 10% discount coupon, so discount भी अवेल कर लेना। And according to me you must have it. बाकी अब अपन चलते हैं इस गाड़ी के इंजन की तरफ। सो इंजन तो यार सेम है, बेस मॉडल टॉप मॉडल सब में आपको सेम इंजन मिलेगा। So we have the 1.2 litre 3 cylinder naturally aspirated petrol engine. ये प्रोड्यूस करता है 82 PS and 112 NM का टॉर्क। इसमें आपको मैनुअल या फिर AMT दोनों ऑप्शंस मिलेंगे। बाकी ये इस गाड़ी का इंजन बे, यहाँ पे आपको इंसुलेशन मिल जाएगी। The hood compared to the previous variant हल्का हैवी फील होता है, दरवाजे उतने हैवी फील नहीं होते हैं, बट हुड हल्का हैवी फील होता है। And also this is 5 star यार, 5 star for adult occupants, 4 star for child occupants, और ये थर्ड सेफेस्ट कार है। So in terms of global NCAP this is the third safest car we have in India. So safety के मामले में तो यार अब यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। एंड अपन चलते हैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल की तरफ।
साइड से यस आपको हल्का सा लगेगा कि ये सब चीज़ें नहीं है, बट यहाँ पे आपको व्हील कवर्स मिलने वाले हैं, अभी वो पीछे रखे हुए हैं। सो व्हील कवर्स आपको मिलेंगे, बाकी the design and all looks good, मतलब पहले जैसा नहीं लगता है कि ये एकदम अलग से है। डिज़ाइन अच्छा दिखता है, प्रोपोर्शनल दिखता है। बाकी अपन चलते हैं इस गाड़ी के व्हील्स की तरफ। सो यहाँ पे आपको steel wheels with wheel covers मिलेंगे। प्रोफाइल के बारे में बात की जाए so it's one sixty five by eighty R fourteen. So चौदह इंच के आपको यहाँ पे व्हील्स मिलेंगे, व्हील कवर पीछे रखे हैं। बाकी यहाँ पे टर्न सिग्नल, उसके बाद ऊपर की तरफ आपको शार्क फिन एंटेना मिलेगा। रियर डिफॉगर स्टैंडर्ड है, so you will get it in all the variants. और यहाँ पे ये स्पॉइलर दिया गया है, सो ये भी बढ़िया लग रहा है। एंड अपन चलते हैं इस गाड़ी के रियर लुक की तरफ। रियर से तो यार टॉप मॉडल और ये वाला मॉडल <laughs> सब सेम ही दिख रहे हैं। So the rear is very similar. यहाँ पे आपको एलईडी टेल लाइट्स मिलेंगी, सो ये बहुत बढ़िया लग रहा है। एलईडी टेल लाइट्स हैं, same like top model. Rear camera नहीं है, बट यहाँ पे आपको रियर पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे। सो कैमरा यार लगवा लेना है ना, क्योंकि टॉप मॉडल में तो आपको 360 कैमरा मिल रहा है, यहाँ पे 360 नहीं है। बट रियर कैमरा तो आप वैसे भी मारुति से लगवा सकते हो, नॉट अ बिग प्रॉब्लम। और यहाँ पे आपको सेम लाइक फ्रंट ये ब्लैक और क्रोम मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे डिज़ायर का बैज है। सो अब आप लोग मेरे को बताइए बाहर से आपको ये वाला मॉडल कैसा लग रहा है। ना अपन चलते हैं इस गाड़ी के बूट स्पेस की तरफ। सो बूट स्पेस के मामले में यार कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा एरिया मिलेगा। The space here is very good और ज़्यादा लोडिंग लेप भी नहीं है, तो आराम से आप सामान रख पाओगे, निकाल पाओगे। उसके बाद यहाँ पे आपको एक लाइट मिलेगी, सिंगल सीट है, सिक्सटी फोर्टी नहीं है, आप मतलब फोल्ड वगैरह नहीं कर पाओगे। सो वो एक बात है। बाकी ये इसके व्हील कवर्स हैं, मैं इसको ओपन करता हूँ। सो ये इसके व्हील कवर हैं, ये आपको सिल्वर कलर में नहीं डार्क ग्रे कलर में मिलने वाले हैं, सो बढ़िया लगेंगे। और अगर मैं ऐसे लगा के दिखाऊं, so these will look good because यहाँ पे एक डार्क ग्रे कलर है, तो उसकी वजह से आपको एक स्पोर्टी फील आएगा and the design is good. So ये है इस गाड़ी के व्हील कवर्स। बाकी नीचे की तरफ आपको स्पेयर व्हील वगैरह मिलने वाला है। So space is not an issue here. And अपन चलते हैं इस गाड़ी के सेकंड रो की तरफ। सो सबसे पहले बॉडी कलर डोर हैंडल्स हैं, उसके बाद डुअल टोन इंटीरियर है, so black and this light colour. उसके बाद क्रोम, यहाँ पे आपको hard plastic, window controls, door pockets are good enough. आगे वाली सीट मैंने अपने हेड के हिसाब से एडजस्ट करी है, मेरी हाइट है सिक्स फीट। साइड पैसेंजर्स के लिए आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेगा। उसके बाद आइसोफिक्स माउंट्स हैं, फैब्रिक अपहोल्स्ट्री है, same like top model, so उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, है ना। अपन चलते हैं अंदर की तरफ। स्पेस के मामले में यार इस कार में कोई भी दिक्कत नहीं है, I have very good space. नीचे भी काफ़ी अच्छा एरिया है स्ट्रेच आउट करने के लिए। Under thigh support is also kind of okay. और अगर मैं हेडरूम के बारे में बात करूं, हेडरूम भी अच्छा है, मतलब मेरी हाइट सिक्स फीट है और मेरा सर वगैरह नहीं टकरा रहा है। So headroom is good and the recline angle is very good. The seat is very comfortable. या सीट के मामले में ना मारुति आपको बहुत अच्छी सीट देता है, फ्रंट में भी रियर में भी। तो सीट यार बहुत कंफर्टेबल है, एकदम स्पेस वगैरह बढ़िया है। उसके बाद यहाँ पे आपको हैंडल मिलेगा, उसके बाद मैगजीन होल्डर्स, रियर पैसेंजर्स के लिए यूएसबी और type C, then we have rear AC vents, तो ये भी एक बढ़िया चीज़ है। और यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा एरिया मिलेगा। उसके बाद ऊपर की तरफ आपको हैलोजन लाइट मिलेगी, the glass area and all is good. Centre में आपको ये आर्मरेस्ट मिलेगा with twin cup holder. So comfort वगैरह के मामले में यार कोई भी दिक्कत नहीं है। है ना, अपन चलते हैं आगे की तरफ। सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी का की फॉब दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आपको पुराना वाला की फॉब मिलेगा जो अपन पहले देखते थे ना, वो वाला है। सो इसमें आपको सुजुकी का एम्बलम, उसके बाद लॉक अनलॉक, दैट्स इट। यहाँ पे कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है। बाकी स्टार्ट करते हैं इसके डोर से। सो अगेन डुअल टोन, और यहाँ पे ये अच्छा सा टेक्सचर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये फैब्रिक मिलेगा जो कि एक बढ़िया बात है। उसके बाद O R V M controls, window controls, door pockets are good enough. यहाँ पे आप चाबी लगा पाएंगे, इल्यूमिनेटेड की स्लॉट नहीं है, नॉर्मल है। सो ठीक है, उतनी कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आपको traction control, auto start stop, headlight levelling, height adjustable driver seat है। सो ये भी एक बढ़िया बात है, है ना। अपन चलते हैं अंदर की तरफ। अब जैसे ही आप इस कार के अंदर बैठोगे, between the top model and the VXI variant आपको कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस फील नहीं होने वाला है। बस ये स्क्रीन हल्की सी छोटी है, बाकी the interior feels very similar. यहाँ पे आपको ये टेक्सचर, उसके बाद ये सिल्वर फिनिश, अगेन यहाँ पे आपको टेक्सचर मिलेगा। टॉप एंड वेरिएंट में आपको वुडन फिनिश मिलती है, बट ठीक है, ये भी बढ़िया लग रहा है। अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले नॉर्मल स्टेयरिंग है, फ्लैट बॉटम, यहाँ पे आपके multimedia controls, then we have call controls, यहाँ पे वाइपर कंट्रोल्स, उसके बाद यहाँ पे आपको हेडलाइट कंट्रोल्स मिलेंगे। और स्टेयरिंग में आपको सिर्फ टिल्ट का एडजस्टमेंट मिलेगा, टेलीस्कोपिक नहीं है। मेरे हिसाब से यार टेलीस्कोपिक भी देना चाहिए था। बाकी अपन चलते हैं इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। सो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो बहुत सिमिलर दिखता है। यहाँ पे टैकोमीटर, यहाँ पे स्पीड, सेंटर में आपको एमआईडी मिलेगी जिसमें आपको ट्रिप ए ट्रिप बी, उसके बाद आ, real time mileage, average, range, जो अपनी बेसिक चीज़ें होती हैं वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। सो दैट्स देयर. बाकी ये है कि यहाँ से कंट्रोल करना पड़ता है यार इसको ना, अब यहाँ पे बटन देना चाहिए, that's something. And coming towards the infotainment system, तो ये सेवन इंचेस का है जो अपन देखते आ रहे हैं यार, मतलब अभी का नहीं है, बहुत दिनों से देखते आ रहे हैं। सो सेवन इंचेस का है, इसमें आपको wireless Android Auto and Apple CarPlay मिलेगा। साइड में क्विक एक्सेस बटन्स हैं और इसमें आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। सो लो फ्यूल और बाकी चीज़ें हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे चार स्पीकर मिलेंगे, ट्वीटर नहीं है, सिर्फ चार स्पीकर हैं। सो चारों दरवाज़ों में एक एक स्पीकर, दैट्स देयर. और ये बढ़िया सिस्टम है, यूज़ वगैरह करने के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी यहाँ पे रियर कैमरा नहीं है बट वो आप बाद में लगवा सकते हो, not a big problem. So बढ़िया सिस्टम है। उसके बाद मैनुअल एसी कंट्रोल है, बट इसका डिज़ाइन यार ऐसा है कि जब आप इनिशियली इसको देखोगे ना तो आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि मैनुअल है, आपको लगेगा कि ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, बट ये मैनुअल है। सो मैनुअल एसी कंट्रोल्स हैं, मैक्स एसी, अगर आपको एकदम से ठंडक चाहिए तो वो आप यहाँ से कर पाएंगे। उसके बाद 12 वोल्ट यूएसबी, यहाँ पे थोड़ा सा एरिया है, दो बड़े बड़े कप होल्डर्स हैं, so that's there. This is the gear lever. Centre में आपको ये हैंड ब्रेक मिलेगा, आर्मरेस्ट नहीं है सेंटर में, दिस आई फील कि देना चाहिए था सेंटर आर्मरेस्ट। बाकी अपन आते हैं इस गाड़ी के ग्लव बॉक्स की तरफ। सो इसके अंदर भी आपको अच्छा एरिया मिलेगा। उसके बाद मैनुअली डिमिंग IRVM है, यहाँ पे टिकट होल्डर, उसके बाद यहाँ पे लाइट्स हैं, and then we have a mirror. So इतनी चीज़ें हैं। अब अपन आते हैं इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स की तरफ, बिकॉज सेफ्टी के मामले में यहाँ पे आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं मिलेगा। 6 airbags, ABS, EBD, hill start assist, vehicle stability control, ESP, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं। सो सेफ्टी के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है, प्रॉपर आपको इस मॉडल में, बेस मॉडल में, सब में प्रॉपर सेफ्टी मिलेगी। So safety is not an issue. बाकी अब बात करते हैं कि आपको ये वाला वेरिएंट लेना चाहिए कि नहीं। गाइस अकॉर्डिंग टू मी अगर आपको एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट चाहिए और आप न्यू डिजायर लेने का प्लान कर रहे हो, फिर मैं कहूँगा आपको VXI variant के साथ जरूर जाना चाहिए, बिकॉज इसके ऊपर अगर आप जाओगे ना तो आपको वहाँ पे ज़्यादा चीज़ें मिलती हैं, बट वो चीज़ों से उतना सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं आता है। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यार ये आ गया तो कोई बहुत बड़ा कमाल हो गया, वैसी वाली फीलिंग नहीं आएगी। सो यहाँ पे जितनी चीज़ें हैं ना, the only thing which I find missing here is a rear camera, वो आप लगवा सकते हो, not a big problem. So rear camera के अलावा मेरे को इस कार में कोई भी चीज़ मिसिंग नहीं लग रही है। हाइट एडजस्टमेंट है, सीट कंफर्टेबल है, प्रॉपर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह सब कुछ मिल रहा है। सो देयर आई फील कि अगर आपको एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट चाहिए और आपको न्यू डिजायर लेना है तो आप VXI variant ज़रूर कंसिडर करें। बाकी अगर आपको इससे थोड़े और फीचर चाहिए तो फिर आप ZXI के साथ जा सकते हो, that is also a good variant. जैसे अगर आपको LED हेडलाइट चाहिए तो उसके लिए आप ZXI के साथ जा सकते हो। बाकी ये यार बढ़िया है। अगर आप पूछेंगे कि सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट कौन सा है तो मैं कहूँगा कि ये वाला वेरिएंट है, VXI variant है। सो दैट्स देयर. बाकी आपको ये वेरिएंट कैसा लगा do tell me in the comments. और thanks for watching guys, hope you like this video. इसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना, एंड कमेंट डाउन बिलो आपको कैसा लगा। In next video, bye.